Hey guys, welcome back to the another video. तो दोस्तों, अगर मैं आपसे ये पूछूं कि आप अपने फोन को चार्ज करने के लिए किस चीज का इस्तेमाल करते हो, तो उसमें से बहुत सारे लोग बोलेंगे भाई वायर्ड वाला चार्जर, बहुत सारे लोग बोलेंगे भाई वायरलेस चार्जर यूज करते हैं। लेकिन दोनों चार्जर में एक चीज कॉमन है दोस्तों, वो है बिजली। मतलब आपको जब तक बिजली का इसमें इनपुट नहीं मिलेगा आपका फोन चार्ज नहीं होगा। अगर मैं आपसे ये कहूं कि अब आपको इसमें बिजली की कोई जरूरत नहीं है, आप अपने voice से, अपने आवाज से, अपने बोली से ही उसे अपने फोन को चार्ज कर सकते हो, तो इसमें आप क्या कहोगे? तो है ना कमाल की बात। जी दोस्तों, ये जो है कारनामा कर दिखाया है Xiaomi ने। आखिर इस बात में कितनी सच्चाई है और ये चार्जर टेक्नोलॉजी जो है कैसे वर्क करता है, पूरा बात करूंगा इस वीडियो में, तो वीडियो को बिल्कुल मिस मत कीजिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है और आज हम लोग बात करेंगे इसी Xiaomi के voice charging technology के बारे में। जी दोस्तों, ये जो है charging technology कोई हवा हवाई बातें नहीं है, इसे Xiaomi ने जो है पेटेंट करवाया है चाइना में। जी दोस्तों, पेटेंट करवाया है चाइना में। तो दोस्तों, वर्ल्ड के इतिहास में ये पहली बार हो रहा है कि कोई भी चीज जो है voice से चार्ज हो। जी हाँ दोस्तों, ये एक ऐसा चार्जर का इन्वेंट किया जा रहा है Xiaomi के द्वारा कि जो कि आपके आवाज को, voice को करंट के रूप में बदल देगा और आपका फोन, स्मार्टफोन, लैपटॉप या कोई भी चीज आप अगर चार्ज करना चाहते हो तो वो चीज चार्ज होगा। तो दोस्तों, Xiaomi जो है तरह तरह की चीजें लाते रहता है। सबसे पहले तो वो लाया हाइपर चार्ज टेक्नोलॉजी, जो कि 200 वाट का करंट सप्लाई करता था। मतलब आपके चार हज़ार एम एच के फोन को मात्र 8 मिनट में है जो है चार्ज करके फुल कर सकता है। और एक और भी टेक्नोलॉजी लेके आया एयर चार्ज टेक्नोलॉजी। मतलब आपका एक डिवाइस लगा दो, उसके बाद रूम के अंदर आप कहीं पे भी रहो, आपका फोन अपने आप चार्ज होगा, आपको टेंशन नहीं लेना है। तो दोस्तों, अब जो है ये voice charge technology भी Xiaomi द्वारा ही लाया जा रहा है, जो कि कमाल की जो है इन्वेंशन होने वाली है। दोस्तों, अगर ये voice charge technology अगर हो जाती है तो हम लोग बहुत ही ज्यादा बिजली को सेव कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं कि voice charge technology जो है वर्क कैसे करती है। दोस्तों, इस चार्जर को जो है तीन मेजर हिस्से में बांटा गया है। पहला हिस्सा है आपका साउंड कलेक्शन डिवाइस। जी हाँ दोस्तों, ये साउंड कलेक्शन डिवाइस क्या होता है कि यहां पे आपका जो आवाज है या सराउंडिंग का जो आवाज है, उस आवाज को मैकेनिकल वाइब्रेशन में बदलने का काम करेगा ये आपका साउंड कलेक्शन डिवाइस। उसके बाद ये जो मैकेनिकल वाइब्रेशन है वो सीधे ट्रांसफर हो जाएगा एनर्जी कन्वर्जन डिवाइस में। एनर्जी कन्वर्जन डिवाइस क्या करेगा कि उस मैकेनिकल वाइब्रेशन को alternative current यानी एसी करंट में बदल देगा, यानी बिजली में बदल देगा। वो जो है उसके बाद चले जाएगा पावर कन्वर्जन डिवाइस में। अब पावर कन्वर्जन डिवाइस में एसी करंट जाने के बाद वो डीसी करंट में बदल जाएगा, जो कि आपके फोन को या फिर आपके लैपटॉप को या फिर आपके किसी भी इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंसेस को जो कि आपका चार्जिंग सपोर्ट करता है उसे चार्ज करेगा। दोस्तों, जहां पे पॉसिबिलिटीज है कि ये चीज जो है सबसे पहले मोबाइल फोन के लिए ही लाया जाएगा, उसके बाद इसे किसी अन्य डिवाइसेस के लिए जैसे लैपटॉप हो गया या फिर अन्य चार्जिंग सपोर्टिंग डिवाइसेस के लिए लाया जाएगा। यानी आप इस चार्जर का उपयोग कहीं पे भी कर सकते हो। आप जो है इसमें voice से चार्ज कर सकते हो। आपके पास बिजली नहीं है, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आपका पावर बैंक नहीं है, आपके साथ कोई दिक्कत नहीं है। आप जो है उस सिचुएशन में इस चार्जर से अपने voice से यानी बोल करके या फिर सराउंडिंग के voice को जो है सुना करके इसमें आप जो है यहाँ पे अपने फ़ोन को चार्ज कर सकते हो। आपको जो इसमें ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। अगर आप बोलो भी तो तो अच्छी बात है, नहीं बोलो तो ये सराउंडिंग के जो है वाइब्रेशंस को, सराउंडिंग के जो साउंड्स हैं, उन सारे चीज़ों को कैप्चर करके जो है यहाँ पे एक अच्छा सा आउटपुट देगा। और यहाँ पे दोस्तों बहुत ही जल्द ये टेक्नोलॉजी आपको मार्केट में देखने को मिलेगी। फिलहाल तो ये पेटेंट हो गया है और यहाँ पे जो ये टेक्नोलॉजी जो है अब बहुत ही जल्द आपको आपके स्मार्टफोन में देखने को मिलेगा। फिलहाल तो ये चार्जिंग जो है अलग से आएगा चार्जर, लेकिन आगे चल के ये इनबिल्ट जो है स्मार्टफोन में भी देखने को मिल सकता है, जो कि कमाल की बात होगी ना दोस्तों। अगर आपका फोन आपके पास है और आपको चार्जर की जरूरत नहीं पड़ेगी, तब तो एप्पल वाले जो चार्जर हटा रहे हैं बॉक्स से, तब उसकी भी जरूरत नहीं होगी कि मतलब कि चार्जर रहे ही आपके पास, आप जो है अपने फ़ोन को जो है बिना चार्जर के भी चार्ज कर सकते हो। अगर ऐसी टेक्नोलॉजी आ गई मोबाइल में इनबिल्ट तो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग होगा। तो दोस्तों आपको ये charging technology कैसी लगी, अच्छी लगी तो यार प्लीज़ कमेंट कीजिएगा और दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिएगा, वीडियो अच्छा लगा हो तो, और दूसरों के साथ शेयर कीजिए, क्योंकि इस तरह का ज्ञान जो है दूसरों के साथ बांटते रहना चाहिए। और आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि आपके सब्सक्राइब करने से हमें मोटिवेशन मिलती है। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।